सो फ्रेंड्स, आज आपको जैसे कि बताने वाला हूं कि अगर आप अपना फ़ोटो, अपना सॉन्ग और अपनी शायरी लगा करके अगर आप बर्थडे की wishing website link बनाना चाहते हो अपनी खुद की, तो कैसे बना सकते हो। तो इसके लिए आपको करना है क्या, सबसे पहले क्रोम ओपन करना है और यहाँ पर आपको लिख देना है R G technical boy dot com. इतना लिखने के बाद आपको सर्च करना है। सर्च करने के बाद यहाँ पर ये वेबसाइट आपको देखने के लिए मिल जाती है और जैसे आप यहाँ पर आ जाते हो उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च करने का ऑप्शन दिया जाता है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको बर्थडे लिख देना है, ठीक है। जैसे आप यहाँ पर बर्थडे लिखते हो उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे कुछ आर्टिकल्स देखने के लिए मिल जाएंगे, जैसे कि अभी आप देख सकते हो। तो यहाँ पर आप अपने बर्थडे के रिलेटेड आपको यहाँ पर जो आर्टिकल मिलते हैं इनको पढ़ के आप अपने नाम का सॉन्ग वगैरह बना सकते हो इस तरीके से। और यहाँ पर आपको ये वाला आपको एक आर्टिकल देखने के लिए मिलता है। ये दो हज़ार बाईस में जो है कि मैंने बता रखा है कि अपने फ़ोटो से अपना बर्थडे का विशिंग लिंक कैसे बना सकते हो। तो आपको यहाँ पे इसी पे क्लिक करना है। अगर आपको ये सब ढूंढने में दिक्कत होती है तो मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी डाल दूंगा, यहाँ पर आप डायरेक्ट आ जाओगे लिंक पे क्लिक करने के बाद, ठीक है। अब आपको यहाँ पे सबसे लास्ट में आ जाना है, यहाँ पर इस आर्टिकल के सबसे लास्ट में आपको आना है और यहाँ पर इस आर्टिकल में भी मैंने बता रखा है कि आप किस तरीके से आप जो है कि अपनी फ़ोटो से बर्थडे का wishing website link बना सकते हो। अब आपको यहाँ पर ओपन वेबसाइट पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हो उसके बाद कुछ देर यहाँ पर टाइमिंग चलती है, यहाँ पर सिर्फ दस सेकंड के लिए आपको यहाँ पर वेट करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक दूसरा एक वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, जैसे कि अभी आप देख सकते हो यहाँ पे। अब आपको वेबसाइट ओपन पे क्लिक करना है। ये वेबसाइट कुछ इस तरीके से ओपन हो जाती है और उसके बाद यहाँ पर एच के टेक्निकल विशेष के ऊपर आपको क्लिक कर देना होगा। यहाँ पर जैसे आप क्लिक करते हो उसके बाद आपको let's get started के ऊपर आपको फिर से क्लिक कर देना है। आप यहाँ पर जैसे क्लिक करते हो उसके बाद आपके सामने एक नया पेज आएगा कुछ इस तरीके से। अब आपको यहाँ पर लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर लॉगिन करना होगा। जैसे कि मैं यहाँ पर लॉगिन कर लिया हूँ, बट आपको यहाँ पर ईमेल आईडी सिलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा, तो आप अपना कोई एक ईमेल आईडी सिलेक्ट करके उससे आप यहाँ पर लॉगिन कर लेना। जैसे लॉगिन करते हो आपका नाम यहाँ पर दिखना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये पहले आपको करना है। अगर आप लॉगिन नहीं करोगे और यहाँ पर सारी डिटेल पहले भर दोगे तो फिर आपको दिक्कत हो जाएगी। तो आपको सबसे पहले यहाँ पर अपना लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आओगे तो आपको दो ऑप्शन देखने के लिए मिलते हैं। पहला आपको प्राइम मोड का मिलता है, एक डेवलपर मोड का मिलता है। तो इनमें से आपको यहाँ पर प्राइम मोड वाला जो ऑप्शन है इसको सिलेक्ट करके रखना होगा। और उसके बाद फिर आपको यहाँ पर इवेंट टाइटल पे आपको लिख देना होगा हैप्पी बर्थडे। तो यहाँ पर चलिए मैं हैप्पी बर्थडे लिख दिया हूँ। उसके बाद यहाँ पर एक बॉक्स दिखता है, इस पर आपको एक बार टिक करना है। फिर आपको यहाँ पर नीचे व्हाइट लाइन पे क्लिक करना है और फिर आपको यहाँ पर डेट सेलेक्ट करना है कि किस दिन बर्थडे है। तो यहाँ पर जैसे मैंने दस तारीख को सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर आपको विशिंग you लिखना होगा, ठीक है। यहाँ पर अगर आप कुछ और लिखना चाहो तो और भी लिख सकते हो, बट यहाँ पर मैं विशिंग you लिख देता हूँ। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर एग्जाम्पल दिया गया है कि आप यहाँ पर ये चीज़ लिख सकते हो। अगर आप यहाँ पे कुछ और लिखना चाहो तो और भी लिख सकते हो। जैसे कि यहाँ पर मैं लिख देता हूँ वेरी वेरी हैप्पी और यहाँ पर बर्थडे मैंने लिख दिया कुछ इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पर अब आपसे टेम्पलेट सेलेक्ट करने के लिए बोला जाता है, यानी कि थीम। तो आप यहाँ पर जो भी थीम अपना रखना चाहो वो थीम आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल यहाँ पर ये वाला मेरे को पसंद आता तो यहाँ पर मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया। आपको जो भी पसंद आए वो आप सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद यहाँ पर आपको कोई एक कार्टन सेलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे लिंक पर क्लिक किया जाएगा उसके सामने यहाँ पर इनमें से वो फोटो सबसे पहले दिखाई देगा। तो इसमें से चलिए हम यहाँ पर बर्थडे का बना रहे तो यहाँ पर हम पहला वाला सिलेक्ट कर लेते हैं जो फ्रेंड्स वाला है।
उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ आइकन्स देखने के लिए मिलते हैं, तो इसमें से आपको जो कि बर्थडे वाले आइकन यहाँ पे सिलेक्ट करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे जैसे आप देख सकते हो कुछ यहाँ पर बर्थडे के आइकन आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, केक वगैरह के, ये सब आपको सिलेक्ट करने हैं। और यहाँ से कुछ आपको फ्लावर सिलेक्ट करने हैं, जो कि आप जो लिंक बनाओगे उसमें ये सब फ्लावर्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। अब यहाँ पर ऐड ऑडियो पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको इस वेबसाइट में कुछ बर्थडे के सॉन्ग देखने के लिए मिल जाएंगे। अगर आप चाहो तो इनको यूज़ कर सकते हो, बट अगर आपके फ़ोन में है कोई गाना, उसको अगर आपको यूज़ करना तो आपको अपलोड के ऊपर क्लिक करना है, चूज फाइल के ऊपर क्लिक करके आप उस गाने को यहाँ पर अपलोड कर सकते हो। बट आपको यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो आपका गाना है वो दो एम बी से नीचे का होना चाहिए। अगर ऊपर का है, दो एम बी से ऊपर होगा तो वो आपका यहाँ पर सिलेक्ट नहीं हो पाएगा। लेकिन अगर आपके यूट्यूब पर कोई आ, आ, मतलब कोई वीडियो है जिसको आप यहाँ पे सिलेक्ट करना चाहते हो एम पी थ्री में, तो वो चीज़ मैं आपको अभी यहाँ पर तो नहीं बता सकता हूँ क्योंकि ये यूट्यूब के रूल के खिलाफ है। आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर देना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ पर मैं बता दूंगा कि किस तरीके से आप जो है कि एम पी थ्री डाउनलोड करके आप यहाँ पर इसमें लगा सकते हो। तो अभी चलिए यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो, यहाँ पर अभी मैं कोई एक सिलेक्ट कर लेता हूँ आपको समझाने के लिए ये वाला, और यहाँ पर सिलेक्ट बटन पर मैं क्लिक कर देता हूँ और ये सिलेक्ट हो चुका है। अब आपको यहाँ पर ऐड इमेज का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आपको क्लिक करना और आपको अपना यहाँ पर इमेज ऐड करना होगा। कुछ यहाँ पर इस वेबसाइट के मिल जाते हैं, अगर आप चाहो तो इनको यूज़ कर सकते हो, बट अभी हमें अपना इमेज लगाना है तो हम यहाँ पर अपलोड के ऊपर क्लिक कर देते हैं। और उसके बाद यहाँ पर चूज फाइल के ऊपर हम क्लिक कर देते हैं और उसके बाद यहाँ पर हम क्लिक करते हैं ब्राउज के ऊपर, और ब्राउज के ऊपर क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पर मैं एल्बम पे क्लिक करता हूँ और फिर यहाँ से मैं अपना जो फोटो है उसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। जैसा कि अभी आप देख सकते हो यहाँ पर मैं आ चुका हूँ और इसमें से जो भी मेरे को फोटो अपना सिलेक्ट करना है वो फोटो यहाँ से मैं सिलेक्ट कर लूँगा। फॉर एग्जांपल मेरे को ये वाला फोटो सिलेक्ट करना तो यहाँ पर मैंने कर लिया। और एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपका जो फोटो है वो दो एम बी से कम का ही होना चाहिए। अगर दो एम बी से ऊपर का फोटो है वो आपका यहाँ पे सिलेक्ट नहीं होगा। अगर फोटो ऊपर का है बट सिलेक्ट करना है आपको तो आप उसका स्क्रीनशॉट लेके क्रॉप करके आप यहाँ पे सिलेक्ट करोगे तो हो जाएगा। आपका स्क्रीनशॉट लेने से आपकी उस इमेज का जो एम बी है वो कम हो जाएगा। उसके बाद फिर आपको यहाँ पर अपलोड पे क्लिक करना है। जैसे आप अपलोड पे क्लिक करोगे तो आपका फोटो यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है कुछ इस तरीके से। अब आपको यहाँ पर मैसेज लिखना है, यानी कि आपको यहाँ पे शायरी लिखना पड़ेगा जो आपका विशिंग website link बन रहा है इसमें। तो अभी हम यहाँ पे जो फर्स्ट वेबसाइट पे हम आए थे यहाँ पर इस वाली पे, तो अभी आपको यहाँ पर दोबारा से आना है। यहाँ पे जैसे आप आ जाते हो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है बर्थडे हिंदी शायरी। अब आपको इसको यहाँ से इतना कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद नीचे आपको सर्च करने का ऑप्शन दिया जाता है, यहाँ पर आपको क्लिक करके इसमें सर्च करना है। यहाँ पर इस वेबसाइट में कुछ शायरी है जिनको आप यहाँ से कॉपी कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आपको फर्स्ट लिंक के पर क्लिक करना है और फिर आपको यहाँ पर बहुत सारी शायरी देखने के लिए मिल जाएंगी। इसमें से आपको जो भी पसंद आता है उसके सामने कॉपी बटन दिया जाएगा, इस पर क्लिक करके आप इसको कॉपी कर लेना। कॉपी करने के बाद अब आपको यहाँ पर इसको ला करके इस तरीके से पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद अब आपसे यहाँ पे बोला जाता है इंटर इवेंट you R L. तो अब आपको यहाँ पर इंटर इवेंट you R L में क्या डालना है वो भी मैं बता देता हूँ।
तो अभी हमें यहाँ पर इस वेबसाइट में आना है जहाँ पर अभी हम आए थे पहले। यहाँ पर आने के बाद अब आप देखोगे जो अभी हमने सर्च किया था इसको हम यहाँ से कट कर देते हैं। कट करने के बाद यहाँ पर इसी वेबसाइट में आपको थोड़ा सा नीचे आना है स्क्रॉल करके, और यहाँ पर आपको एक जो है कि लिंक मिल जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर ये वाला जो लिंक है इसको आपको कॉपी करना है। कॉपी करने के लिए आप यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करोगे ये सिलेक्ट हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर कॉपी पे क्लिक करना है, ये कॉपी हो चुका है। तो अभी हम चलिए यहाँ पर आ जाते हैं और अब हम यहाँ पर इसको पेस्ट कर देते हैं इवेंट you R L में। तो इस तरीके से आपको इसको यू आर एल को यहाँ पर पेस्ट करना है और ये जो आपको देखने के लिए मिल जाता है ओ जी डिस्क्रिप्शन के नाम से, इन सभी को आपको खाली छोड़ देना है, यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं लिखना है। उसके बाद नीचे आना है और अब आपको इनमें से कोई एक आइकन सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर चलिए मैं इस दिल के ऊपर क्लिक करता हूँ और ये दिल यहाँ पर आ चुका है। जैसे हमारी लिंक पे क्लिक किया जाएगा सबसे पहले उसको यहाँ पर ये दिल दिखेगा और ये जैसे ही दिल पे वो सामने वाला बंदा क्लिक करेगा फिर मेन वेबसाइट हमारी ओपन हो जाएगी। अब हम यहाँ पर क्या करते हैं, ब्रांड नेम में आपको इसको हटाना है और यहाँ पर आपको लिखना है R G technical boy dot com, इतना आपको लिख देना है। लिखने के बाद अब आपको यहाँ पर इसको भी खाली छोड़ देना है, नीचे वाला जो है इसको भी आपको खाली छोड़ देना है, इसमें कुछ भी नहीं लिखना है। अब आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है और अभी हमारे जो सबमिट हो रहा है और हमारी जो wishing website link है वो बनके तैयार हो जाएगी यहाँ पे। अगर आपको इस प्रोसेस को करने में और समझने में कहीं पर भी आपको दिक्कत हुई है तो आप वीडियो को जो कि पीछे करके आप तब देख सकते हो, ठीक है। और उसके बाद फिर आप देखोगे ये कुछ इस तरीके से जनरेट हो जाता है हमारा लिंक। अब आपको यहाँ पर कॉपी you R L link पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो आपका जो लिंक रहेगा ये कॉपी हो जाएगा। लेकिन अगर आप यहाँ पे देख सकते हो ओपन now का ऊपर बटन दिया जाता है, अगर आप इस पर क्लिक करते हो तो ये डायरेक्ट ओपन हो जाएगा। लेकिन मान लो अगर आप बैक वगैरह करते हो और आपका वेबसाइट रिफ्रेश वगैरह हो जाता है तो आपको दोबारा से यहाँ पर ये सारी चीज़ें डालनी पड़ेंगी, दोबारा से बनाना होगा। लेकिन अगर आप लिंक कॉपी कर लेते हो तो आप फिर पेस्ट कर पाओगे, तो आपको यहाँ पर दोबारा बनाना नहीं पड़ेगा। तो आपको सबसे पहले लिंक को कॉपी करना है, फिर आपको यहाँ पर ओपन now पर क्लिक करना है और फिर यहाँ पर आप देखोगे इंटर your name यहाँ पे लिख के आ रहा है। तो अभी हमसे यहाँ पर नाम मांग रहा है, लेकिन जब हम सामने वाले बंदे को भेजेंगे तो उसको यहाँ पे नाम नहीं मांगेगा, ठीक है। तो अभी चलिए हम यहाँ पर लिख देते हैं उमेश और मैंने यहाँ पे लिख दिया कुमार, ठीक है। यहाँ पर जैसे मैंने अपना उमेश कुमार लिखा, उसके बाद यहाँ पर मैं ओके पे क्लिक करता हूँ। फिर यहाँ पर जैसे हमने जो दिल सेलेक्ट किया था वो आ गया, हम इस पर क्लिक करते हैं जैसे ही। उसके बाद अभी हमारी जो wishing website link है वो हमारी बनके तैयार हो चुकी है और इसमें म्यूजिक भी लगा हुआ है, बट अभी मैं म्यूजिक नहीं सुना सकता हूँ क्योंकि कॉपीराइट इशू आ जाएगा इस वजह से। और आप देखोगे यहाँ पर मेरा नाम लिख के आ रहा है और यहाँ पर ऊपर टाइमिंग भी चलती रहती है कि अभी कितने दिन बाकी हैं। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से मेरा फोटो आ रहा है। आप यहाँ पे जिसका भी फोटो सिलेक्ट करोगे उसका फोटो आपको देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर हमने जो शायरी डाली थी वो भी हमें देखने के लिए मिल जाती है। और नीचे आपको शेयर बटन मिलता है, इस पर क्लिक करके आप इसको शेयर कर पाओगे। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि जैसे आप सामने वाले बंदे को शेयर करते हो, व्हाट्सएप पर लिंक भेजोगे, जैसे वो लिंक पर क्लिक करेगा उसके सामने डायरेक्ट दिल आ जाएगा जो भी हमारे सामने आता है उस पर जैसे वो क्लिक करेगा उसके सामने ये वेबसाइट कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगी। और वो बंदा अगर किसी और को आगे शेयर करना चाहे तो वो यहाँ पे शेयर कर सकता है इस तरीके से, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो कहीं पर भी अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, और अगर आपका ये wishing website link बन जाता है आप बर्थडे का तो आप मुझे कमेंट करके बता देना। और अगर आपको कहीं पर भी कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखना, वहां पर आपको मेरे इंस्टाग्राम का लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप मुझे डायरेक्ट इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो जो भी आपको प्रॉब्लम हो रही है।
आप अपने उस प्रॉब्लम का स्क्रीनशॉट लेना, स्क्रीनशॉट लेने के बाद आप मुझे इंस्टाग्राम पर भेज देना और जैसे मेरे को आपका मैसेज मिलेगा उसके बाद कुछ ही देर बाद आपको मैं रिप्लाई कर दूंगा। जो भी आपका प्रॉब्लम होगा उसका सोल्यूशन आपको बता दूंगा कि ये कैसे फिक्स होगा। बाकी सब कुछ मैंने इस वीडियो में बता ही दिया कि आपको कैसे क्या करना है, और अगर आपको कहीं पर भी कोई दिक्कत है तो आप मुझे इंस्टा पर मैसेज कर सकते हो।